हेलो स्टूडेंट्स, तो हमारा मैथ्स में बेसिक ज्योमेट्री का चैप्टर चल रहा था, चैप्टर नाइन, जो हमने लास्ट क्लास में फिनिश कर लिया था। आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करेंगे, चैप्टर 11 मेजरमेंट। तो आपने ऑलरेडी थर्ड क्लास में भी पढ़ा हुआ है चैप्टर, एंड आपको यूनिट्स के बारे में पता है किसमें हम मेजर करते हैं, सेंटीमीटर्स में, किलोमीटर्स में, एंड वेट को किसमें करते हैं, ग्राम्स, किलोग्राम्स के अंदर। तो ये आपको थोड़ा रिवीजन एक्सरसाइज दी है। फर्स्ट क्वेश्चन है, arrange these in the increasing order of the length, mark the smallest one by next to. So इसमें इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपने मार्क करने हैं। सबसे पहले छोटा जो लेंथ में है उसकी आपने नंबरिंग करनी है। इसमें से अब सबसे छोटा क्या है, ये पेंसिल, इसकी लेंथ सबसे छोटी होगी, इसको हम वन नंबर लिख देंगे। नेक्स्ट उससे बड़ा क्या होगा, ये स्लीपर्स दे रखे हैं, इनकी लेंथ क्या है, पेंसिल से बड़ी होगी तो हम सेकंड नंबर करेंगे। उसके बाद ये टीवी दे रखा है, थर्ड नंबर पे आएगा, और फोर्थ लास्ट नंबर पे ये ट्री, ट्री की लेंथ सबसे बड़ी होगी तो ये फोर नंबर हम करेंगे मार्क। ठीक है, ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the approximate mass यानी weight of each of these, circle the correct option. अभी आपको ऑप्शन दे रखे हैं और नीचे वेट दे रखी है, आपको एक पे सर्कल करना है, जो भी आपको लगता है कि इसका वेट ये होना चाहिए। ऐसे कॉइन का वेट है, ये कॉइन का वेट क्या होगा, फाइव ग्राम्स या फाइव के जी। तो आपने पढ़ा है ग्राम्स में छोटा होता है या के जी छोटा होता है, फाइव ग्राम छोटा है तो ये हम फाइव ग्राम के ऊपर सर्कल करेंगे। फाइव के जी तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा उसका वेट, तो कॉइन का वेट कम होता है तो हम फाइव ग्राम पे सर्कल करेंगे। नेक्स्ट क्या है, मैंगो दे रखा है, मैंगो का वेट क्या हंड्रेड मिलीग्राम होगा या हंड्रेड ग्राम, तो इसमें से हमें लगता है क्या होगा, हंड्रेड ग्राम्स, क्योंकि मिलीग्राम्स तो बहुत छोटी चीज़ को मेजर कर, करते हैं, तो हंड्रेड ग्राम्स में होता है इसका वेट, हंड्रेड ग्राम्स को हम सर्कल कर देंगे। ऐसे ही एक टॉय दे रखा डॉल, उसका वेट क्या है, ट्वेंटी फाइव के जी और टू फिफ्टी ग्राम्स। सो इतना के जी में तो हो नहीं सकता इसका वेट, इसमें क्या आएगा हम ग्राम में टू फिफ्टी ग्राम। बाकी भी आपको ऐसे ही तीनों पार्ट्स अब सर्कल करने हैं खुद, जो आपको लगता है इसका वेट होगा वो आपने सर्कल करना है। नेक्स्ट है tick the approximate measure of capacity. अब ये भी सेम, अब इसमें कैपेसिटी देनी यानी कैपेसिटी लिक्विड जो मेजर करते हैं हम किस में करते हैं, लीटर्स में, मिलीलीटर्स में। तो ये ऐसे ही दे रखा है यहाँ पे एक जूस का पैक, उसमें कितना है, सिक्स हंड्रेड एम एल या टेन लीटर्स।
तो किसमें मेजर होता है ये? हमेशा एमएल में। कोई भी आप बॉक्स लेते हैं जूस का या पैक, उसमें क्या होता है? एमएल में होते हैं। लीटर्स में बहुत बड़े पैक होता है, तो वो टेन लीटर्स का कोई भी ऐसे जूस नहीं आता। तो हम पता है ये कित क्या होगा, सिक्स हंड्रेड एम एल। ऐसे ही ये दे रखा है आपको एक निप्पल, इसमें क्या है, फाइव मिलीलीटर है, हंड्रेड मिलीलीटर्स। तो इसमें कितना आएगा, कम आएगा ज़्यादा आएगा? इसमें तो कम ही आएगा, सो फाइव एम एल को हम सर्कल कर देंगे। ऐसे बकेट है, बकेट में लीटर्स होती है, मिलीलीटर्स। बकेट में पानी कितना आएगा, लीटर्स में आता है, तो हम सिक्स लीटर में सर्कल कर देंगे। बाकी आपने खुद अपने आप सर्कल करने हैं ऐसे, ठीक है। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं हम इसका मैट्रिक सिस्टम। मैट्रिक सिस्टम क्या होता है? Until about 200 years ago, each country had its own system of units. Then France invented a new system of units. It was called the metric system. यानी काफ़ी साल पहले, 200 इयर्स पहले, सब कंट्री क्या है अपने सिस्टम से यूनिट को मेजर करते थे, लेकिन उसके बाद क्या फ्रांस ने एक इन्वेंट किया सिस्टम यूनिट मेजर करने के लिए, उसको क्या कहते हैं हम, मैट्रिक सिस्टम। अब we use different units to measure length, weight and volume of things. The standard unit of length are, यानी अब लेंथ को मेजर करने की जो स्टैंडर्ड यूनिट है, जो लेंथ जिससे मेजर करते हैं वो क्या है, मीटर, सेंटीमीटर एंड किलोमीटर्स। तो ये स्टैंडर्ड यूनिट है। और ऐसी standard unit of weight, weight को मेजर करने के लिए क्या स्टैंडर्ड यूनिट है, ग्राम एंड किलोग्राम्स। और standard unit of capacity, volume को क्या मेजर करते हैं, लीटर में और मिलीलीटर्स में। ये स्टैंडर्ड यूनिट्स हैं इन सब की। तो ये आपको रिलेशन बता रखा है यूनिट्स के अंदर। एक किलोमीटर में कितने मीटर्स होते हैं, थाउजेंड मीटर्स, यानी वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर्स होते हैं। एक मीटर में कितने होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर्स, हंड्रेड सेंटीमीटर्स होते हैं, या थाउजेंड मिलीमीटर्स भी लिख सकते हैं हम इसको, ठीक है। ये आपको याद रखना है कि कितने मीटर्स होते हैं एक किलोमीटर में, और हंड्रेड सेंटीमीटर में कि क्या बनता है, हंड्रेड सेंटीमीटर से एक मीटर, यानी हंड्रेड वन मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं और थाउजेंड मिलीमीटर। ऐसी केजी में वन केजी में कितने ग्राम्स हो गए, ये किलोग्राम्स हो गया, वन किलोग्राम उसमें कितने ग्राम्स होते हैं, थाउजेंड ग्राम्स, ठीक है। ऐसे ही लीटर में, वन लीटर में भी थाउजेंड एम एल यानी millilitre. One litre is equal to thousand millilitres. तो ये रिलेशन दे रखी है यूनिट्स के अंदर आपको। अब मैट्रिक यूनिट्स आगे पढ़ते हैं। Apart from the units you have studied about there are few more units, study the following tables careful. तो जो आपने ऑलरेडी पढ़ रखी है, ये सारी यूनिट्स आपने ऑलरेडी पढ़ रखी हैं, इसके अलावा भी और यूनिट्स होती हैं, वो यहाँ पे आपको दे रखी है। मेजर ऑफ लेंथ, लेंथ में क्या क्या दे रखी है। सबसे पहले एक टेन, ये भी आपको रिलेशन बता रखा है, टेन मिलीमीटर्स, एम एम लिखते हैं मिलीमीटर्स को, टेन मिलीमीटर्स सबसे छोटी यूनिट होती है ये। उसके अंदर कितने सेंटीमीटर होते हैं, वन सेंटीमीटर, यानी वन सेंटीमीटर में टेन मिलीमीटर्स होते हैं। उसके बाद सेंटीमीटर आती है यूनिट, सेंटीमीटर में अगर टेन सेंटीमीटर को बोले उसमें कितना होती है, वन डेसीमीटर, डी एम लिखते हैं उसको। तो डेसीमीटर के बाद नेक्स्ट यूनिट आती है मीटर। तो मीटर में कितने, टेन डेसीमीटर होते हैं, ten decimetre is one metre. तो मीटर के बाद क्या आ जाता है, डेकामीटर। तो टेन मीटर्स को हम मिलाएं तो हमें एक डेकामीटर बनता है। उसको क्या लिखते हैं, डी ए एम, डेकामीटर की है डी ए एम और डेसीमीटर डी एम, ये आपको ध्यान रखना है। फिर डेकामीटर के बाद कितना है, ten decametre is one hectometre, इसमें क्या लिखते हैं, एच एम, हेक्टोमीटर। अब लास्ट यूनिट क्या होती है, ten hectometres is equal to one kilometre, one kilometre में टेन हेक्टोमीटर्स होते हैं। ठीक है, बाकी आपको पता है वन किलोमीटर के अंदर मीटर कितने होते हैं, थाउजेंड मीटर्स, और हेक्टोमीटर कितने होते हैं, टेन हेक्टोमीटर्स। तो ये भी सारे आपको रिलेशंस याद रखने हैं इसमें। ऐसी मा-, मास है, मास कितने होते हैं, मिलीग्राम, ग्राम्स के अंदर सबसे छोटी यूनिट क्या होगी इसमें, मिलीग्राम्स। सेम आपको ऐसी जैसे सेंटीमीटर में थे, इसमें ग्राम में है, सेंटीग्राम आ जाएगा, फिर डेसीग्राम, फिर gram, then decagram, hectogram and last है किलोग्राम, केजी। इसमें किलोमीटर्स में था, ये है ग्राम्स में। और कैपेसिटी में भी ऐसी लीटर में आ जाएगा, तो सबसे छोटी unit millilitres, then centilitres, decilitres, फिर litre, then decalitre, hectolitre and kilolitre, K L. ये सारी यूनिट्स आपकी दे रखी हैं लेंथ की, मास की एंड कैपेसिटी की। तो मेजरमेंट ये आपको अच्छे से ध्यान रखनी है एंड लर्न करनी है कि कौन सी यूनिट्स में कितने सेंटीमीटर्स होते हैं, ग्राम्स एंड लीटर्स। सो अब यूनिट ऑफ लेंथ बता रखी है मिलीलीटर्स, ये लेंथ है मेजरमेंट, मतलब millimetre, centimetre and metre and kilometre are the unit of length, जो अभी हमने पढ़ी है।
मिलीमीटर क्या होता है? Is the smallest unit and kilometre is the biggest unit. अभी आपको बताया था सबसे छोटी यूनिट होती है मिलीमीटर एंड सबसे बिगेस्ट यूनिट होती है किलोमीटर्स। ठीक है, आगे हम देखते हैं a scale, a metre rod and a measuring tape are use to measure different lengths. तो ये जो होता है स्केल और मीटर रॉड, मीटर रॉड किस पे होती है? टेलर के पास होती है, वो क्लोथ को स्टिच करने में यूज़ होती है, उसमें मेजरिंग के लिए metre rod and a measuring tape. Measuring tape भी कौन यूज़ करता है? जो घर पे कारपेंटर्स होते हैं वो मेजरिंग टेप यूज़ करते हैं, तो मेजर करने के लिए अलग अलग चीज़ें। ठीक है, अभी आपको नेक्स्ट दे रखी है mental math, circle the correct unit of measurement. ये आपको कुछ दे रखी है यहाँ पे, length of a park, thickness of a book, ये सब की आपको यहाँ पे सिलेक्ट करनी है, सर्कल करना है कि हम इसको किससे मेजर करेंगे। जो छोटी चीज़ होती है हमें उसको छोटी यूनिट से मेजर करते हैं, एंड जो बड़ी होगी उसको बड़ी यूनिट से। तो पार्क की लेंथ जो हम मेजर करेंगे वो किस में करेंगे? लेंथ जो होती है पार्क की तो बड़ी होती है, तो उसको हम मीटर में मेजर करेंगे, तो हम मीटर में सर्कल करेंगे एम पे। थिकनेस ऑफ अ बुक, अब बुक की थिकनेस तो कितनी होती है, यानी बहुत पतली सी बुक होती है या कितनी, जैसे ये बुक है, ये थिकनेस हो गई बुक की, ये वाली, तो ये इतनी सी थिकनेस को हम किसमें मेजर करेंगे? मिलीमीटर्स में, क्योंकि ये सबसे छोटी यूनिट है, क्योंकि बहुत छोटी थिकनेस होती है, तो हम इसको मिलीमीटर्स में करेंगे। Length of your desk, desk जो होते हैं हमारे स्कूल्स में, जैसे आप बैठते हैं, सो लेंथ जो है डेस्क की वो किस में मेजर करेंगे, उसको या तुम सेंटीमीटर में, मीटर में भी मेजर कर सकते हैं, बड़े होते हैं तो हम उसको मीटर में मेजर करेंगे। Distance between Delhi and Mumbai, Mumbai and Delhi जो भी रोड्स का डिस्टेंस होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, और हमेशा हम रोड्स के डिस्टेंस को किस में मेजर करते हैं? किलोमीटर्स में। लेंथ ऑफ अ पेंसिल, अब ये पेंसिल की लेंथ कितनी होती है, छोटी होती है, तो स्केल से भी मेजर कर सकते हैं हम इसको, तो हम इसको सेंटीमीटर से मेजर करेंगे। ठीक है, एक्सरसाइज है अब आपकी 11.1, ये आपको खुद करनी है, मैं आपको बता देता हूँ। फर्स्ट क्वेश्चन है, estimate the length of these object, use a scale to find their actual length. अब ये ऑब्जेक्ट्स दे रखे हैं कुछ, सबसे पहले आपको यहाँ एस्टिमेटेड लेंथ लिखनी है कि आपको क्या लगता है ये इसकी, इन सब की लेंथ क्या होगी। उसके बाद एक्चुअल लेंथ आपको स्केल से मेजर करनी है इनकी लेंथ, और यहाँ पे एक्चुअल लेंथ लिखनी है। आपके पास जो भी बुक होगी, ब्रश जो आपका होगा, पेन, स्पून जो आपके घर पे है या हैंगर है, तो आप अपने अपने उसी ऑब्जेक्ट को मेजर करेंगे। सबकी लेंथ अलग भी हो सकती है। अब आपको लगता है ये बुक की लेंथ कितनी होगी, आप स्केल से मेज़र करेंगे तो मुझे लगता है ये होगी थर्टी सेंटीमीटर।
तो हम यहाँ लिखेंगे थर्टी सेंटीमीटर। फिर आप क्या करेंगे, इसको एक्चुअल में मेजर भी करेंगे स्केल से बुक की लेंथ, और उसकी यहाँ पे लेंथ लिखेंगे कि कितनी लेंथ आ रही है। तो ये सारी सेंटीमीटर्स में आएगी। नेक्स्ट है use a scale to measure the following line segment to the nearest centimetre. So ये सारी जो लेंथ दे रखी हैं आपको, ये आपने लाइन सेगमेंट इसको स्केल से मेजर करने हैं। तो जैसे स्केल लेके आप इससे मेजर करेंगे स्टार्टिंग पॉइंट से एंड तक। अब मुझे लगता है नियरेस्ट कितनी है यहाँ पे, फर्स्ट 1.5 या 1.6 आ रही है, 1.5 सेंटीमीटर आ रहा है, तो 1.5 यहाँ लिखेंगे 1.5 सेंटीमीटर। बाकी ऐसे ही सब मेजर करके लेंथ आपने लिखनी है इसकी। इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट है question, draw line segment of the following length. ये लेंथ दे रखी है आपको, आपने लाइन सेगमेंट ड्रॉ करनी है इतने सेंटीमीटर्स की, सेवन सेंटीमीटर। अब ये फ्रैक्शन में है five is to one by two, इसको पहले मिक्स फ्रैक्शन है इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करेंगे तो क्या होगा, फाइव टू ज़ ten, ten plus one eleven, so eleven by two centimetre. अब इसकी लेंथ भी कैसे ड्रॉ करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे इलेवन को टू से, तो जैसे यहाँ पे इलेवन है, इसको हम टू से डिवाइड करेंगे तो टू फाइव ज़ा टेन, यहाँ बचा वन। अब वन कैसे जाएगा, यहाँ पॉइंट लगाएंगे हम फाइव के आगे एंड यहाँ पे पॉइंट से एक ज़ीरो लगाएंगे, फाइव टू फाइव ज़ा टेन, लास्ट में ज़ीरो बचा तो क्या आया फाइव पॉइंट फाइव। इसकी लेंथ क्या हो जाएगी फाइव पॉइंट फाइव सेंटीमीटर्स। ऐसी जो भी फ्रैक्शंस में दे रखी हैं वो आपने डिवाइड करके पॉइंट में ड्रॉ करनी है लेंथ उसकी, तो लेंथ आ जाएगी, तो आप स्केल से इजीली ड्रॉ कर सकते हो। ओके, ये तीन क्वेश्चंस हैं इसके अंदर, ये करने आपने, ये आप बुक में करेंगे एंड ये वाला क्वेश्चन अपने नोटबुक में सॉल्व करेंगे, लेंथ ड्रॉ करनी है। तो एक ही एक्सरसाइज करनी है आपने, ठीक है। बाकी हम आगे नेक्स्ट क्लास में कंटिन्यू करेंगे। Thank you.